हिमाचल प्रदेश की सडकों पर वाहन चालकों की लापरवाही के कारण सडक हाथ से थमने का नाम नहीं ले रही है और लगातार मामलों में इजाफा होता जा रहा है ताजा मामले में चंडिकर मनाली नैशनल हाईवे 21 पर सुन्दनगर बस्टेन के बाहर एक पिकप और एक सेंट कार के बीच जोरदार टकर हो गई हाथसा इतना भ्यंकर था कि जीप और कार के पर खच्चे उड़ गए हाथसे में तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गई है जिन्हें स्थानी लोगों की सहता से सिविल अस्पताल सुन्दनगर पहुंच आया गया है जहां पर उनका उपचार चल रहा है जानकारी के अनुसार देर रात करे बारा बजे एक पिकप गाड़ी भूंतर से नाश्पती और सेव लेकर चंडिगड की ओर जा रही थी उसी दोरान सुन्दनगर बस्टैन के बाहर पिकप और एक्सेन कार की जोरदार टककर हो गई और पिकप हाईवे पर ही पलट गई जिस कारण सेव और नाश्पती भी सड़क पर बिखर गई और कार साथ लगती नाली में जागुसी हाथसे में जीप में सवार दो और कार में सवार एक व्यक्ती घायल हो गई जिनका उपचार सिविल अस्पताल सुन्दनगर में चल रहा है मामली की पुष्टी करते हुए थाना प्रभारी सुन्दनगर कमल कांत ने बताया कि देर रात करीब बारा बजे यह हाथसा पेश आया है जिसमें तीन लोगों को गंभीर चोटे आई है उन्होंने कहा कि मामले में पुलिस गहनता से जांच कर रही है लाइफ टेइम्ज टीवी के लिए सुन्दनगर से निते सैनी के रिप पौट हिमाचल के सबसे बड़ी ऑटो डिलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलन, शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जिक्यूटिव, सर्विस एक्जिक्यूटिव, फिल्ड एक्जिक्यूटिव, मोटर मेकानिक और ड्राइवर, शांदार करियर समभावना है वह इंडस्ट्री में बेहतिरिन सैलरी पैकेज तो आज ही कॉल करें, 9418035372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा hr-goingmotor.com पर